साइन्स का फोर चेप्टर, MCQ, कार्बन, एनिस कमपाउंड, जो की काफी इंपॉर्टिन चेप्टर है, और पहला कुश्चन है, बग मिश्टर फुलरीन इस एन एलोट्रोपिक फार्म, तो बग मिश्टर फुलरीन जो है, एक तरह का एलोट्रोपिक फार्म होता है, जिसे ग् चाड़े में कुछ, उपक अगेर में दिया हुआ है, the heteroatoms prigentine, अब heteroatoms का मतलब यह हुआ कि carbon, और इस वतलब हहों कि carbon, hydrogen, उसके अलावा जो element होंगे, उसको हैट्रोट्म कहेंगे, तो यहाँ पर heteroatoms कौन-कौन है, तो oxygen, और क्लोरीन है तो जो आंसर होगा दी आंसर यानि फोर्थ हैं फिर्स्ट ऑक्सिजन और क्लोरीन इन वीच अब फॉल्विंग कंपाउंड ओ एच इस दा फंक्शनल ग्रूप अब ओ एच मतलब इल्कोहल होता है तो इल्कोहल का अगर हम सफिक्ष देखे तो आल आता है तो ब्यूटेनॉल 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 का यह फर्मूला है इस तरह छो nep शोप मौलिकूल है अब शोप मौलीकूल जो होता उसमें दो तरह के इंड ओते हैं एक हैडूक 005 होता है तो हाईडूफोप है क्या है। अधो मैं इसका अंसर ढसैंग दिख लेते हैं मालोम ही है ए है है जो हेड होता है हाईडूफीलिक होता है तेल हाइड्रोफोबिक होता है हाइड्रोफिलिक का मतलब होता है जो वाटर में डिजॉल्व हो जाता है और हाइड्रोफोबिक का मतलब वाटर में जो डिजॉल्व नहीं होता है जो वाटर से एलिक्शन नहीं करता है ओब इस्ट्रॉक्श्रल फर्मुला बेंजीन देजल का इस्ट्रॉक्श्रल फर्मुला क्या होता है किừ यहाँ पर हम देख सकते हैं डूलत सिंगल और सिंगल बिंगन दोड़ बाँन डूल सिंगल नौलत और अधिन में इसंस्किलेट हाईडरो कार्बन और इसमे अगर देखा जाए तो इस में कौन हे तो इंग होना चाहिए इस unsaturated hydrocarbons unsaturated hydrocarbons क्या है तो unsaturated hydrocarbons are those compounds which have double or triple bonds तो double या triple bonds जहां हो वहीं answer होगा तो यह है जो भी है एट नमबर है कि क्लोरीन react with saturated hydrocarbon saturated hydrocarbon के साथ अगर क्लोरीन reaction करेगा तो यहां देया है कि वह किसके प्रजेंस में करेगा तो आर का मतलब हम लोग पहले तो एल्किल ग्रूप मानेंगे जिसा CH3C2H5 एल्किल ग्रूप है तो यह तरह से मेथेन है इसमें क्लोरीन reaction करेगा तो यहां क्या होगा तो यह प्रजेंस आफ सनलाइट होता है हम लोग पढ़ चुके हैं हमें मालूम है भी प्रजेंस आफ सनलाइट नाइन्थ नमबर है इन दा एवाग गीवें रियक्शन एल्कलाइन के मैंन फोर एक्स तो यहां पर जो क्या है तो इस तरह के रियक्शन में हमें मालूम है यह के मेंन फोर पोडेसम पर मैगनेट क्या है है टेंथ नमबर है ब्यूतिन ओन इजफोर तो ब्यूतिन जो फंक्शनल ग्रूप है वो किस फंक्शनल ग्रूप में यहां ओन है इधर भी ओन है तो किटन होना चाहिए किटोन नेक्स्ट है कि identify the unsaturated तो unsaturated carbon compounds हम लोग बात किये हैं that they have double or triple bond तो bond तो इसमें नहीं दिख रहा है लेकिन अगर नाम से देखें तो single bond में एन होता है double में एन होता है triple में आइन होता है एन और आइन second and third which of the following does not belong to same कौन same homologous series का part नहीं है तो ये इलकेन है ये भी इलकेन है ये इलकेन है ये इलकीन है तो D answer होगा इलकीन है कैसे पता करते हैं जितने carbon है उसको double करके 2 प्लस कर देंगे तो C का double मतलब C का double 2 होगा प्लस 2, 4 2 का double 4 होगा प्लस 2, 6 3 का double 6 होगा प्लस 2, 8 4 का double 8 होगा तो C 8 है ये इंगे होगा एथेन with molecular formula C2H5 यानि C2H6 जो है उसमें कितने covalent bond बनेंगे तो structure बना के check कर ले न कितने बनेंगे B7 bond बनेंगे which of the following are correct structural isomers of butane butane का structural isomers कोन है तो पहला तो नहीं है क्योंकि ये तो simple है second हो सकता है एक दो तीन carbon center से है दूसरा भी हो सकता है नहीं second नहीं होगा क्योंकि ये यहाँ पे ring बन जा रहा है और fourth भी नहीं होगा देख लेते हैं second और third में से तो first और third इसका answer होगा हम यहाँ पर देख लेते हैं जिसा कि हमने देखा कि ये normal सा butane है ये हो सकता है यहाँ चुकि यहाँ भी रिंग बन गया तो यह नहीं होगा एक दो तीन यह हो सकता है यहाँ भी रिंग बन गया तो यह नहीं हो सकता तो first and third इसका answer होगा अब इसमें है कि जो सोप माइसिलीज है यहाँ पर हम देख रहे हैं कि क्या है यह आउटर इंड है यह इंड है जो आउटर इंड है इसमें आयंस है आयनिक बॉंड है जो इंटीलियर इंड है इसमें कार्बन यह जो जिग जग लाइन है यह कार्बन चेन है है ठी चारों अप्शन देख लो आंसर वैसे देख लेते हैं ऑंशर में सर्फेस पे होगा और जो कार्बन हैं यह हमने बात किया कि अंदर होता है बिक्र क्या है तो विंगर क्या होता है यह Facebook पहली चीज तो यहाँ alcohol में st-cacid है, यहाँ water में st-cacid है, तो water में st-cacid होता है, वो alcohol है, अब यह है कि 5-6, 8% है, यह 50-60% है, तो देख लेते हैं answer, वैसे मालूम ही होगा. Oils on treating with hydrogen in presence of palladium और nickel catalyst, तो जब Oils की treating कराते है, hydrogen in the presence of PDE and nickel, तो उस reaction को हम लोग क्या बोलते हैं, तो यह reaction भी बहुत easy है, यह बोलते हैं addition reaction, क्योंकि यह alkene होता है, उसमें hydrogen को add कराएंगे, तो वो alkene हो जाता है, saturate हो जाता है. Carbon forms for coelent bond, carbon 4 का coelent bond बनाता है, अब इसमें यह है कि after the formation of four bond, अगर वो four bond उसमें बन जाए, तो वो कौन सा electronic configuration attain कर लेगा, तो हमें मालू में carbon का atomic number six होता है, और four plus और add कर दो, four bond, तो ten हो गया, ten किसका होता है, नियान का होता है, यह है, one, two, three, four, five, six, seven, eight, और दो इसके इंदर है, यह, mineral acids, stronger acids, जो mineral acids होते हैं, वो carboxylic acids से stronger होते हैं, carbonic acids से stronger होते हैं, क्यों होते हैं, तो उसका answer दिया है, यह चार option दिया है, देख लो, easy है, ionized, ionized, कौन होगा, कौन ज्यादा होगा, कौन कम होगा, उसी से related यह question है, तो A है, A means first answer सही है, कि mineral acid completely ionized हो जाते हैं, carboxylic acid partially ionized होते हैं, 20 number है, while cooking, if the bottom of the vessel is getting blackened on outside, it means that food is, तो अगर वो नीचे से black हो गया है, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब बहुत easy है, answer, flame से related, question है, saturated, unsaturated carbon से related भी है, तो B है कि fuel पूरी तरह से बर नहीं, draw the electronic dot structure, इनके electronic dot structure बनाना है, तो यह MCQ नहीं है, लेकिन एक practice के लिए बता दिया गया है, तो यहीं है,